हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है moll flanders, जो एक नॉवल है जिसे Daniel Defoe के द्वारा लिखा गया था, जिनका जन्म 1660 ईस्वी में हुआ था और उनकी डेथ 24 अप्रैल 1731 ईस्वी में इंग्लैंड में हुई थी। और इस टॉपिक को पब्लिश करवाया गया था, मतलब moll flanders को पब्लिश करवाया गया था 1722 ईस्वी में, और इसका पॉइंट ऑफ व्यू है फर्स्ट पर्सन, मतलब इसमें moll flanders के बारे में में ही बताया गया, मतलब वो अपने बारे में खुद बताती है। ओके, तो चलिए इसको समझने से पहले इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। ओके, तो फर्स्ट कैरेक्टर है moll flanders, जो खुद है। सेकंड कैरेक्टर है मॉल्स मदर, उनकी माँ। और इस नॉवल में जो moll flanders होती है वो कुल पांच शादियाँ करती है, मतलब इनके पांच हस्बैंड होते हैं। ओके, तो सभी के नाम एक एक करके हम लोग जानते हैं। तो इनका पहला हस्बैंड होता है रोविन, दूसरा हस्बैंड होते हैं the Draper, जो एक व्यापारी रहते हैं, ट्रेड्समैन रहते हैं। तीसरा हस्बैंड है इनके the plantation owner, जो कि इनके स्टेप ब्रदर हम लोग कह सकते हैं। चौथा हस्बैंड है इनका जेम्स, या फिर इसे हम जेमी भी कह सकते हैं। ओके, और पांचवा कैरेक्टर, पांचवा हस्बैंड है इनका the bankers, जो कि बैंक में एक क्लर्क का काम करते हैं। तो चलिए इसको हम लोग आ, समझने की कोशिश करते हैं इस नॉवल को। ओके, तो moll flanders की माँ न्यूगेट प्रिजन, जो एक जेल है जो लंदन में है, वहाँ पर किसी क्राइम के वजह से वो बंद थी, जहाँ उसे फांसी की सज़ा सुनाई गई थी, परंतु प्रेग्नेंट होने की वजह से उसकी फांसी की सज़ा जो थी उसको टाल दिया गया था। ओके, उसी जेल में moll flanders का भी, जब उसकी माँ प्रेग्नेंट रहती है तो एटलीस्ट क्या होता है कि moll flanders का भी जन्म क्या होता है उसी जेल में होता है। उसके बाद moll flanders की माँ को फांसी तो नहीं होती है, पर वर्जीनिया जो कि यूएस में, अमेरिका में है, वहाँ भेज दिया जाता है। मतलब वहाँ सज़ा के दो ऑप्शन थे, पहला फांसी या दूसरा वर्जीनिया भेज दिया जाता था। ओके, तब उस moll flanders को एक विधवा औरत, जिसको हम कह सकते हैं कि वो एक नर्स थी, चर्च में काम करती थी, वो उसको पालती है। किसको? moll flanders को। और उसकी माँ को तो वर्जीनिया भेज दिया गया है। ओके, तो उसके बाद क्या होता है कि कुछ समय के बाद, कुछ साल के बाद जो वो विडो होती है उसकी भी डेथ हो जाती है, जो moll flanders को पाल रही थी उसकी भी मौत हो जाती है। ओके, तो अभी तक क्या होता है नॉवेल्स में कि अभी तक जो moll flanders है, मॉल है, उसको यह पता नहीं है कि उसकी माँ जो कि अभी वर्जीनिया में जिंदा है, उसे तो बस ये पता होता है कि उसकी जो माँ है उसको फांसी की सज़ा दी गई है और उसकी माँ मर गई है। ओके, तो इधर क्या होता है कि जब विडो मर जाती है तो वहीं पास के एक धनी परिवार जो कि एक मेयर रहते हैं, वो मोल को अपने पास रखते हैं। ओके, अपने घर लाते हैं, उसको अपने पास रखते हैं। ओके, और स्टार्टिंग में जो मॉल है उसको सर्वेंट की तरह ही उससे काम करवाया जाता था उनके घर में। बाद में क्या किया जाता है कि उसे फैमिली मेम्बर्स में शामिल कर लिया जाता है। किसको? मॉल को। उस धनी परिवार के लोग उसको अपने परिवार में शामिल कर लेते हैं। ओके, तो उसी घर में दो भाई रहते थे। बड़े भाई को मॉल से प्यार हो जाता है, जिस कारण दोनों के बीच दोनों के बीच मतलब बड़े भाई और मॉल के बीच सेक्सुअल रिलेशनशिप भी बनते हैं। बाद में पता चलता है कि जो छोटा भाई है रोबिन, उसको मॉल से क्या करना आ, वो क्या करना चाहता था, वो उससे शादी करना चाहता था। ओके, परिवार की सहमति के सहमति से क्या होता है, मॉल और रोबिन का शादी हो जाता है। मतलब रोबिन मॉल का पहला पति बनता है। रोबिन जो है वो मॉल का पहला पति होता है। दोनों के दो बच्चे होते हैं और फिर किसी कारणवश रोबिन का क्या होता है, कुछ साल बाद डेथ हो जाता है। तब मॉल क्या करती है, अपने दोनों बच्चों को रोबिन के घर में ही छोड़कर चली जाती है। ओके, और चूंकि अभी रोबिन तो मर चुका है, लेकिन फिर भी वो बच्चे को वहीं छोड़कर वो दूसरे जगह पर चली जाती है। फिर मॉल का दूसरा विवाह होता है जो ड्रेपर होता है, जो कि एक ट्रेड्समैन है, मतलब वो एक व्यापारी है, वह मॉल का दूसरा पति होता है। यह जो है कि कुछ कारणवश उसके व्यापार में घाटा होने की वजह से वो जो ट्रेड्समैन होता है वो गरीब हो जाता है तथा एक क्राइम करने की वजह से पुलिस के द्वारा उसे क्या किया जाता है, अरेस्ट कर लिया जाता है तथा छूटते ही वो क्या होता है, फ्रांस भाग जाता है। मतलब जो मॉल का दूसरा हस्बैंड होता है वो भी उस, वो भी उससे छोड़कर चला जाता है। ओके, अब मॉल तो फिर से अकेली हो जाती है। तब वो कुछ आइडिया लगाती है और वह अफवाह उड़ाती है कि वह बहुत अमीर है, उसके पास बहुत पैसे हैं और वह शादी करना चाहती है। उसने ऐसा अफवाह इसलिए उड़ाया ताकि अमीर व्यक्ति से शादी कर सके और अपना जीवन अच्छे तरीके से बिता सके। तब एक प्लांटेशन ओनर उससे शादी करने आता है। उस मतलब मॉल का जो प्रपोजल है वो उसको एक्सेप्ट करता है और उससे शादी करने आता है। मतलब यह मॉल का तीसरा पति होगा, तीसरा हस्बैंड होगा। दोनों की शादी हो जाती है। बाद में पता चलता है कि प्लांटेशन का ओनर जो रहता है वो भी कोई अमीर व्यक्ति नहीं होता है, बल्कि वो भी मॉल की तरह गरीब होता है। उसने भी अफवाह फैलाया था कि वह अमीर है, परंतु वह वास्तव में अमीर नहीं होता है। उसके बाद प्लांटेशन वो कहता है कि वर्जीनिया में उसका कुछ प्रॉपर्टी है तो हमें वहाँ चलकर उसका इस्तेमाल करना चाहिए। ओके, तब दोनों क्या करते हैं, वो वर्जीनिया चले आते हैं। ओके, जहाँ आने के बाद मोल को पता चलता है कि प्लांटेशन जो है वो उसका वर्तमान में अभी तो वो उसका पति है, परंतु वास्तव में वो उसका हाफ ब्रदर है, स्टेप ब्रदर है। मतलब कि मोल की जो माँ है जिसको शुरू में फांसी की सज़ा हुई थी, और उसे तो उस वक्त फांसी होती नहीं है और उसे वर्जीनिया भेज दिया जाता है। जब वो वर्जीनिया आ गई, मतलब आ जाती है, उसके बाद क्या करते हैं, वो दूसरे व्यक्ति से विवाह कर लेती है और उन दोनों के द्वारा क्या होता है, प्लांटेशन पैदा होता है। मतलब हम का आसान भाषा में कह सकते हैं कि मोल की जो माँ है उसी का बेटा कौन होता है, प्लांटेशन होता है। तो इस हिसाब से प्लांटेशन उसका सौतेला भाई हुआ। यह बात जानकर मोल को अपने आप में बहुत घृणा सा महसूस होने लगता है। उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है कि उसका जो पति है वह उसका भाई है। इसलिए मोल क्या करती है, अपने तीनों बच्चों, मतलब उसके साथ जो जब थी वो प्लांटेशन के साथ, तो उन दोनों का तीन बच्चे हुए थे। तो मोल क्या करती है यहाँ पर अपने तीनों बच्चों को और प्लांटेशन को छोड़कर वो वहाँ से भी चली जाती है। फिर मोल जेम्स या जेमी दोनों कह सकते हैं, उस नाम के व्यक्ति से शादी करती है, परंतु दोनों बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं। तो गरीब होने की वजह से क्या होता है, दोनों का रिलेशनशिप ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाता है। फिर मोल को जेम्स छोड़ देता है, कुछ कारण से होता है जिस वजह से वो उसे छोड़ देता है। फिर बाद में पता चलता है कि मोल अब प्रेग्नेंट है और वह इंग्लैंड आ जाती है। वह इंग्लैंड आ जाती है जहां उसे पता चलता है कि एक बैंकर या बैंक में हम कह सकते हैं कि काम करने वाला एक क्लर्क उससे शादी करना चाहता है, क्योंकि बैंकर की जो पत्नी है वो बैंकर को चीट कर रही थी, मतलब उसे धोखा दे रही थी, इसलिए बैंकर उसे तलाक देना चाहता था। तो वह चाहता था कि वो अपनी पत्नी को तलाक दे देगा और फिर मोल से शादी करेगा। तो फाइनली कुछ समय के बाद क्या होता है कि मोल आ, कुछ समय के बाद क्या होता है कि जो बैंकर है वो अपनी पत्नी को डिवोर्स दे देता है। अब तक जो उम्र था लगभग मोल का चालीस से पार हो चुका था। ओके, तो जब डिवोर्स हो जाता है बैंकर का उसकी पत्नी से, तब वो मोल के साथ शादी कर लेता है। कुछ साल तक रिलेशनशिप बहुत अच्छे तरीके से चलता है। ओके, और उसके बाद क्या होता है कि बैंकर का मौत हो जाता है, शायद कि वो किसी सदमे में चला जाता है, कुछ डिप्रेशन की वजह से उसका भी मौत हो जाता है। और फिर से मोल क्या होती है, अकेले हो जाती है। अब वो अकेले हो जाते हैं, उसके बच्चे भी होते हैं। तो अब वो इस कंडीशन में अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए उसे कुछ तो करना पड़ेगा। इसलिए वो क्या करती है कि अपना जीविका को चलाने के लिए वो चोरियां करना शुरू कर देती है। शुरू शुरू में वो स्टार्टिंग में चोरी करना शुरू कर देती है और चोरी करने में वो इतनी एक्सपर्ट हो जाती है कि लोग उसे जान भी नहीं पाते। वो जगह जगह पर अपना नाम बदलती, नाम बदल बदल कर चोरियां करती, जिस वजह से लोग उसे बिल्कुल भी जान नहीं पाते और पुलिस तो उसे पकड़ भी नहीं पाती। कुछ समय तक ये चोरी करने वाला सिलसिला ठीक ठाक तक चलता रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, ज़िंदगी आराम से कट रही थी। परंतु बाद में क्या होता है कि पुलिस के द्वारा वो पकड़ी जाती है और अरेस्ट करके न्यू गेट प्रिजन जो होता है वहाँ पर डाल दिया जाता है। जब वो उस जेल में चली जाती है तब उसे पता चलता है कि उसी जेल में उसका जो चौ उसका जो आ, उसी जेल में जेम्स भी है।
जिसे पुलिस ने अरेस्ट किया है कुछ क्राइम करने की वजह से। जेम्स ये मोली का वही चौथा पति है। ओके, दोनों को फांसी की सज़ा होती है, परंतु वहाँ सज़ा के दो ऑप्शन थे, मैंने आपको बताया था कि या तो फांसी या तो फिर वर्जीनिया भेज दिया जाता है। तो दोनों के वर्जीनिया जाने को तैयार हो जाते हैं और वो वर्जीनिया चले भी जाते हैं। ओके, तो वहाँ जाने के बाद मॉल को पता चलता है कि उसका जो तीसरा पति था प्लांटेशन, वो उसकी मृत्यु हो चुकी है और जो मॉल थी उसकी माँ है उसका भी मृत्यु हो चुका है। परंतु जो प्लांटेशन का बेटा था, मतलब हाँ प्लांटेशन का जो बेटा था वो बताता है कि मरने से पहले जो मॉल की माँ होती है वो अपने प्रॉपर्टी का एक हिस्सा मॉल के नाम भी करके गई है। ओके, तो वो हिस्सा उसे मिल जाता है। अब मॉल फाइनली क्या करती है, इंग्लैंड आ जाती है। अब तक लगभग उसका सत्तर साल उम्र हो चुका था। वो अपने पति, चौथा पति जेम्स, उसके साथ वो इंग्लैंड आ जाती है और उस प्रॉपर्टी जो एक हिस्सा मिला था उस धन के सहारे वो क्या करती है, अपना जीवन यापन अंतिम समय को वो इंग्लैंड में बिताती है। और इस तरीके से ये जो नॉवल है वो समाप्त हो जाता है।